हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज हम जो कि अभी हाल ही में Ministry of Social Justice and Empowerment ने जो है तापस नाम का एक जो इनिशिएटिव है उसको लॉन्च किया है। ये जो मतलब एक जो पोर्टल जो है तो उसको जो है लॉन्च किया है और इसको लॉन्च करने के पीछे जो है उद्देश्य क्या है और इसकी वजह से मतलब जो बेनिफिशियरीज है वो कौन-कौन से होंगे और इसकी वजह से क्या-क्या मतलब आ, काम और बाकी होगा, तो और इसके ज़रिए क्या-क्या काम हम कर सकते हैं, तो इन सभी के बारे में जो है हम आज के इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज का ये जो डिस्कशन है वो अभी शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर हमारा चैनल जो है अब सब्सक्राइब तो प्लीज़ कर दीजिएगा और साथ ही जो है इस वीडियो को जो है अंत तक देखने के साथ साथ Like करना प्लीज़ मत भूलिएगा और साथ ही साथ जो है इसको Share भी कर दीजिएगा। तो चलिए आज का ये जो डिस्कशन है वो अभी शुरू करते हैं। तो हाल ही में जो है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय यानी कि Ministry of Social Justice and Empowerment ने जो है अभी जो कि एक जो ऑनलाइन जो पोर्टल है उत्पादकता एवं सेवाओं को बढ़ाने के लिए प्रशिक्षण यानी कि training for augmenting productivity and services TAPAS नाम का एक जो पोर्टल जो है उसको लॉन्च किया है। और तापस जो है उसके विचार की अवधारणा ऐसे समय में की गई थी जबकि कोविड नाइन्टीन जो महामारी जो पैंडेमिक जो है उसी के प्रकोप के कारण जो काम करने और जो कि एजुकेशन के लिए जो है ऑनलाइन माध्यम की खोज करना मतलब मैंडेटरी हो गया था, यानी कि अनिवार्य हो गया था। तभी इसी के संदर्भ में जो है हम थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करते हैं। ये जो है ये हितधारकों की क्षमता निर्माण के लिए जो है सामाजिक रक्षा के क्षेत्र में विभिन्न जो प्रोग्राम्स जो है कई जो मतलब प्रोग्राम्स जो है उसको प्रोवाइड करता है। और ये जो है राष्ट्रीय सामाजिक सुरक्षा संस्थान यानी कि एन आई एस डी की एक इनिशिएटिव है, यानी कि उसकी एक पहल है National Institute of Social Defence का। सामाजिक सुरक्षा को प्रायः जो है राज्य और नागरिक समाज दोनों द्वारा व्यवस्थित तथा सुसंगत कार्यवाही के माध्यम से जो है अपराध के खिलाफ समाज की जो मतलब सोसाइटी की जो सिक्योरिटी जो है सुरक्षा जो है उसी के रूप में समझा जाता है। तो ये एक मानक मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स यानी कि M O O C platform है, जिसमें कि फिल्माए गए जो व्याख्यान और जो ई अध्ययन जो यानी कि ई स्टडी जो इक्विपमेंट जो है उस जैसी जो मतलब पाठ्यक्रम सामग्री जो है वो होती है इसमें। तो एम ओ ओ सी जो है एक मुक्त वेब आधारित दूरस्थ शिक्षा कार्यक्रम है, जिससे कि बड़ी संख्या में जो है विभिन्न क्षेत्रों के जो स्टूडेंट्स जो है कई मतलब।
मल्टीपल एरियाज के जो स्टूडेंट्स जो है उनकी भागीदारी के लिए डिज़ाइन किया गया है। तो इसमें जो है स्टूडेंट्स को जो है और जो कि पाठ्यक्रम समन्वयकों के बीच जो है बातचीत और प्रोत्साहित करने के लिए चर्चा मंच भी शामिल है। तो ये जो है ये अध्ययन सामग्री के आधार पर विषय विशेषज्ञ के व्याख्यान तक पहुँच प्रदान करेगा और इस प्रकार ये जो है शिक्षण की जो गुणवत्ता से जो है समझौता किए बिना भौतिक कक्षा में भौतिक कक्षा के जो पूरक जो है उसका भी काम करता है। तो ये जो है जो स्टूडेंट्स है और जो कि मतलब जिनसे वो लोग सीख रहे जो टीचर्स जो है उनके बीच में जो बातचीत और प्रोत्साहित करने के लिए जो है ये चर्चा मंच भी इसमें शामिल है। और जो कि ये जो स्टडी की जो इक्विपमेंट्स के आधार पर जो है कई जो विषय विशेषज्ञों के व्याख्यान तक जो है पहुँच भी ये प्रदान करेगा। और इसी प्रकार से जो है ये अभी आ, जो कि शिक्षण की जो गुणवत्ता जो है उसी से समझौता किए बिना जो कि भौतिक कक्षा के पूरक का जो है ये काम करता है। तो और भी जो जो भी अपने विभिन्न विषयों पर ज्ञान को बढ़ाना चाहते हैं इसे प्रयोग कर सकते हैं। यानी कि जो भी अपने मतलब जो कि कई तरह के जो मतलब नॉलेज जो है उसको अगर बढ़ाना चाहते हैं तो ये लोग जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। मतलब सिर्फ एक ही टॉपिक पर नहीं, कई टॉपिक्स पर जो है अपना अगर नॉलेज बढ़ाना चाहते हैं तो इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसमें जो है अभी शामिल होने के लिए जो है कोई भी मतलब फीस नहीं है। तो मंच को जो है कुछ जो दृष्टिकोण है उसी के साथ डेवलप किया गया है, जैसे कि वीडियो, टेक्स्ट, सेल्फ असेसमेंट और चर्चाएँ। तो इन सभी के ज़रिए जो है इसको मतलब इन सभी दृष्टि मतलब नज़रिए से जो है इनको डेवलप किया गया है। तो इसके कोर्सेज क्या है? इसके जो है कोर्सेज पांच बुनियादी कोर्स जैसे कि नशीली दवाओं यानी कि पदार्थ के दुरुपयोग की रोकथाम, जरा चिकित्सा या बुजुर्गों की जो देखभाल है वो, मनोविकृति की देखभाल और प्रबंधन, और उसके बाद आता है ट्रांसजेंडर और सामाजिक सुरक्षा संबंधी मुद्दों पर व्यापक पाठ्यक्रम उपलब्ध है इसमें। तो ये सब इसके कोर्सेस हैं। तो इसका उद्देश्य क्या है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्या है? तो इसका मुख्य जो उद्देश्य है प्रतिभागियों के क्षमता निर्माण के लिए जो है प्रशिक्षण प्रदान करना और ज्ञान एवं कौशल को बढ़ाना है। तो अभी ये जो है जो मतलब इसके जो पार्टिसिपेंट्स जो है तो उनके जो मतलब कैपेसिटी जो है उसको बिल्ड करने के लिए जो उनके जो मतलब जो प्रशिक्षण जो है वो प्रदान करना है और उसके अलावा भी जो उनका जो ज्ञान जो है, नॉलेज जो है और कौशल जो है उसको बढ़ाना है। तो यही इसका ऑब्जेक्टिव है। तो इसके अलावा भी जो है इसका महत्व क्या है, यानी कि सिग्निफिकेंस क्या है?
तो हमारी शिक्षा प्रणाली में जो है जहाँ पे स्टडी की ऑफलाइन विधा की पैठ काफ़ी गहरी है, उसके लिए जो है ये पाठ्यक्रम परिवर्तन सुनिश्चित करने के साथ ही जो है नई संभावनाओं के लिए मतलब जो मार्ग जो है वो प्रशस्त करेगा। और ये सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा ऑनलाइन माध्यम से सामाजिक सुरक्षा के साथ ही जो है सीखने और काम करने में बड़ी संख्या में लोगों को सक्षम बनाएगा। तो ये इसका इसका मतलब जो है महत्व है। तो इसके अलावा भी जो है कुछ और जो बाकी जो मतलब ये जो तपस जो इनिशिएटिव है, इसके अलावा भी जो कुछ जो डिजिटल लर्निंग इनिशिएटिव्स है वो है स्वयं। तो उसके बाद आता है स्वयं प्रभा, देन उसके बाद आता है प्रौद्योगिकी के लिए जो राष्ट्रीय शैक्षणिक गठबंधन के एन ई ए टी, और उसके बाद आता है जो कि प्रौद्योगिकी वर्धन शिक्षा पर राष्ट्रीय कार्यक्रम यानी कि एन पी टी ई एल। तो ये सब जो है बाकी इनिशिएटिव्स है। तो अभी एन आई एस डी क्या है थोड़ा सा उसके बारे में जानते हैं कि एन I S D जो है वो एक स्वायत्त निकाय है और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एन सी टी जो कि दिल्ली सरकार के साथ जो है 1860 के सोसाइटी अधिनियम एक्स आई के तहत पंजीकृत है। और ये जो है ये सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय हेतु एक केंद्रीय सलाहकार निकाय है और ये सामाजिक रक्षा के क्षेत्र में जो है नोडल प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्थान है। और ये सामाजिक रक्षा के क्षेत्र में जो है नोडल प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्थान है और ये राज्य, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है सरकार और जो कि गैर सरकारी संगठनों के बीच जो है समन्वय तथा संपर्क का काम भी करता है। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है। शाम को हम फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के वीडियो के एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए जो है हमारा चैनल देखते रहिएगा, Like Share Subscribe करना प्लीज़ मत भूलिएगा। कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्डवर्क करने के लिए और ऐसे ही वीडियोस को जो है आपके सामने प्रस्तुत करने के लिए। और ऐसे वीडियोस को बनाने के लिए हमें बहुत ही रिसर्च और परिश्रम की ज़रूरत होती है। तो आशा करती हूँ हमारे परिश्रम को आप लोग सपोर्ट ज़रूर करेंगे और ऐसे ही हमें सपोर्ट करते रहेंगे। So please keep supporting us and keep watching our video. जय हिंद।